अमजद फिलाल अभी शुरुवाती सूत्रों के वाले से ख़बर आ रही है कि महाराश्र में सरकार बनाने का जो फॉर्मूला है वो लगभग लगभग अभी क्लियर हो गया है जी बिलकुल बतातू कॉमन मिन्वेंट प्रोग्राम के लिए एंसीपी और कॉंग्रेस लगाता है बैट्रकों का दोर कर रही थी और साजा सरकार जो बनी है महाराश्रा के अंदर उसके अंदर तमाम चीजों को रख के क्योंकि आगे के बाद जो होनी ती इसी के पर होनी थी प्रोग्राम के लिए तो किसान का मुद्दा हो और विदर्द की बातरूप पानी की बहुत बड़ी समस्या है महाराश्रा में तो सारे बुद्दे को लेकर तीनों पाजियों बैटके एक कॉमन मिन्वें प्रोग्राम बना रही और एक अजंदा बना रही आने आले पास साल है क्योंकि महाराश्र में जिस तरीके से सियासी गड़ोड चला और लंबे दौर की चीज़े चली कभी यह का जा जा था शिवसेना बीज़ेपी के साथ दुनाएगी वहां पर सहमती नहीं बन पाई तो शिवसेना यहां पर कॉंग्रेस और एंसीपी की रहा टटोलने लग वहां से सहमती जो गड़बंदन पत्र यहां पर नहीं पहुंचा उसके बाद एंसीपी के पाले में गया और आखिरकार राश्पती साशन तक्कियां पर बात आई लेकिन अब फिलाल अधिकारी खोश्णा कब तर वक्त लगेगा क्योंकि एंसीपी और कॉंग्रेस लगा द कि बहुत सार एसी जो चीजें जो चीजें से और कॉंग्रेस को भी क्लेर करने है कि मंतली किया होगा फॉर्मूला कैसे बनेगा कोन् डिप्री दिशीयम रहेगा सारी चीज तर होना बाकि है यह सारी चीजें जब पहुँजाएगी उसके बाद ही पता चलेगा कि सरकार के इ कि रहे हैं तब तक चलिए अमजद करें सभावना कि शेफ सेना यह फिर नियताओं का दिली दोरा भी हो यहां पे सोन्या गांदी से मुलाकात भी हो इस तहिकी संभावना जल जी बिल्कुल बिल्कुल कि देना लेटर जो आ रहा है सुनिया गांदी की कॉंग्रेस की जो हाइप ने सुनिया गांदी जी को भी पताना पड़ेगा बहुत बहुत चुक्रिया अमजद कान इस तमाम जानकारी के लिए